हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके साथ बहुत ही टेस्टी besanchips की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, इस चिप्स को बनाना शुरू करते हैं। हम एक बाउल ले लेते हैं। बाउल में हम एक कप बेसन ले लेंगे और जिस कप से हमने बेसन लिया है ना, उसी कप को यूज़ करेंगे पानी के लिए, जिससे कि मेज़रमेंट परफेक्ट होगा। तो अभी मैंने एक कप बेसन लिया है, उसी कप से मैंने दो कप पानी डाल दिया है और अच्छे से बेसन और पानी को मिक्स कर लिया है। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें इसमें आठ कप पानी और डालना है। सेम कप का यूज़ करेंगे। तो लगभग मैंने इस मतलब एक कप बेसन में दस कप पानी का यूज़ किया है। तो इस तरीके से करते हुए मैंने दस कप पानी डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अब हम इस मिक्सचर को ट्रांसफ़र करेंगे कढ़ाई में। तो एक स्ट्रेनर रख लेते हैं कढ़ाई में, जिससे कि ये जो बैटर है ना वो छन जाएगा और जो भी बेसन का मोटा पार्ट है उसे हम बाहर कर देंगे। तो अब हम इसमें फ्लेवर के लिए थोड़ा सा डाल देते हैं जीरा और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक डालेंगे। papad chips में ज़्यादा नमक नहीं जाता है और बस एक पिंच हम इसमें बेकिंग सोडा डाल देते हैं। अगर आपके पास papad खार होगा तो आप उसका यूज़ करिएगा, लेकिन मैंने सोडे का यूज़ किया है, बहुत थोड़ा सा डालना है। और बस अब हम कढ़ाई को गैस पे चढ़ाएँगे और कंटिन्यू चलाते हुए बैटर हम तैयार करेंगे। तो ये जो बेसन है ना, बहुत जल्दी सेट होने लग जाता है, गाढ़ा होने लग जाता है, इसलिए हमें इसे कंटिन्यू चलाना है, नहीं तो इसमें गांठें पड़ सकती हैं। तो इस बैटर को पकाने में लगभग 20 मिनट जाएगा और ये बैटर परफेक्टली तैयार हो जाएगा। तो जब ये बैटर इस तरीके से गाढ़ा हो जाए ना, तब हम इसे चेक कर लेते हैं। तो इस तरीके से जो दाल निकालने वाला चम्मच होता है ना, उसे मैं डिप करके इस तरीके से चेक कर रही हूँ। तो जो बैक का, बैक साइड है ना चम्मच का, वो बिल्कुल अच्छे से कोड हो जा रहा है, पतली सी कोडिंग आ रही है। तो इसका मतलब है कि जो हमारा बैटर है ना, वो बिल्कुल परफेक्ट है। जब आप उसमें उंगली से लाइन करें ना, तो वो परफेक्टली होनी चाहिए। इसका मतलब यही है कि बैटर हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। गैस को ऑफ करेंगे और बस अब हम papad बनाना शुरू करते हैं। तो एक पॉलीथीन मैंने ले ली है, मोटी वाली पॉलीथीन का ही यूज़ करिएगा, पतली वाली मत यूज़ करिएगा, नहीं तो papad chips जो भी होते हैं वो फट जाते हैं। तो बस आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, चम्मच से इस तरीके से इस बैटर को गिराना है और ये अपना ना शेप खुद ही ले लेगा, बड़ा छोटा जित जिस भी हिसाब से आपको चिप्स बनाने हैं उस हिसाब से आप बैटर ट्रांसफ़र करिएगा प्लास्टिक सीट पे। तो मैं छोटे-छोटे से चिप्स बना रही हूँ, इसलिए मैं बैटर को थोड़ा-थोड़ा सा ही डाल रही हूँ। तो बस इस तरीके से करते हुए हम सारे बैटर को इसी तरीके से प्लास्टिक सीट पे ट्रांसफ़र करेंगे और चिप्स बना करके तैयार कर लेंगे। तो अभी आपको ये मोटा लग रहा होगा, लेकिन ये बिल्कुल भी मोटा नहीं होता। जब ये सूखेंगे ना, बहुत पतले पतले से तैयार होते हैं और बहुत ही परफेक्ट बनते हैं। इसे बनाना भी बहुत आसान है, आप देख ही सकते हो। तो इस तरीके से मैंने एक सीट बना करके तैयार कर ली है। इसी तरीके से हम सारे चिप्स बना करके तैयार कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे दो दिन सुखाया और बहुत ही परफेक्ट हमारे besanke chips सूख करके तैयार हो गए हैं। तो मैं एक एक करके आपको उठा दिखा रही हूँ उठा करके कि बिल्कुल भी टूटे नहीं है, बहुत ही परफेक्ट बन करके तैयार हुए हैं। तो चलिए अब कुछ चिप्स को हम फ्राई भी कर लेते हैं। तो बस मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए रख दिया है कढ़ाई में। ऑयल अच्छे से गर्म हो चुका है तो हम थोड़े से चिप्स को इस तरीके से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो बहुत ही परफेक्ट हमारे ये besanke chips तैयार हुए हैं। ये बेसन है तो हल्का क्रीम कलर आएगा फ्राई करने के बाद। तो आपको इसे फ्राई कैसे करना है, एक बार ऑयल को अच्छे से गर्म कर लिया, गैस की फ्लेम को स्लो कर देना है और इसे आप आराम से फ्राई करिए, बिल्कुल भी जलते नहीं है, बहुत ही परफेक्ट फ्राई हो रहे हैं, आप देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज की आपको मेरे ये besanke chips की रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर थोड़ी सी भी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड फैमिली के साथ शेयर करें। मेरे चैनल पे न्यू आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो थोड़े से चिप्स को मैंने फ्राई कर लिया है और एक दो चिप्स को मैं तोड़ करके दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा क्रिस्पी हमारे ये besanchips तैयार हुए हैं।